ये वीडियो मेरी पूरी एक World War II की सीरीज है, उस सीरीज का एपिसोड नंबर 46 है। लास्ट एपिसोड में हमने ये देखा कि जापान के नेवी के इतने बड़े कमांडर यामामोतो को कैसे ऑपरेशन वेंजेंस के अंदर असैसिनेट कर दिया गया। तो उसके बाद फिर नेक्स्ट टारगेट था अलाइड फोर्सेस का, यूएस फोर्सेस का रबाउल। और रबाउल को उन्होंने कैसे कैप्चर किया और उसके बाद आगे के आइलैंड्स में अमेरिकन फोर्सेस को जितना सोचा था उससे कहीं ज्यादा डिफिकल्टीज हुई। और इन सारी चीजों के बारे में इस एपिसोड में हम बात करेंगे। कहानी शुरू होती है 30 जून 1943 से। अमेरिका के मैकार्थर के अंडर फोर्टी फर्स्ट रेजिमेंट की कुछ फोर्सेस न्यू गिना के पास लैंड की और जब उनके लैंडिंग क्राफ्ट पानी से बीचेस पे आ रहे थे तो इतनी आवाज कर रहे थे कि जो पूरे जंगल में जो जापानीज फोर्सेस छुपी हुई थी उनको पता चल गया आवाज से, और वो जाके और अंदर जंगल में अपने बंकर्स में छुप गए। ऐसा करने से अमेरिकन फोर्सेस को ज्यादा और तकलीफ होने वाली थी, क्योंकि अगर आपका एनिमी सामने है तो आपको पता है कि वो सामने से फायर कर रहा है और आपको उसको न्यूट्रलाइज करना है। बट अगर वो सामने नहीं है और कहीं छुपी हुई पोजीशन में है तो इस पोजीशन में आपकी ज्यादा कैजुअलिटीज होती हैं और इसके लिए अमेरिकन लोगों के लिए बहुत बहुत बड़ी नुकसान की बात थी। सेम दिन अमेरिकन फोर्सेस दो और आइलैंड्स पे लैंड की, कारिवाना और वुडलार्क। ये दोनों आइलैंड्स लगभग 500 किलोमीटर दूर थे रबाउल से, और जहां यहाँ पे लैंड कर रहे थे तुरंत वहां पे उनका पहला काम होता था सीधे एक एयरफील्ड बनाना शुरू कर दो, ताकि वहां से P thirty eight Lightning aircraft take off कर सके और रबाउल को फिर जाके बॉम्ब कर सके। पहला टारगेट एयरफील्ड बनाना। सेम दिन, उसी दिन 30 जून 1943 को एडमिरल हॉल्जी के कुछ 10,000 ट्रूप्स एक दूसरी जगह पे लैंड किए जो कि ग्वाडलकनाल के नॉर्थ वेस्ट साइड पे था। यहां पे ये ट्रूप्स लैंड करने का पर्पस ये था कि हॉल्जी के ट्रूप्स और फिर मैकार्थर के ट्रूप्स दोनों आके एक पिंसर कंप्लीट करेंगे और जापानीज फोर्सेस को घेर लेंगे। इस वजह से एक फोर्स यहां पे लैंड की थी और एक फोर्स कहीं और। जहां जहां पे अमेरिकन ट्रूप्स लैंड किए थे उनको सपोर्ट करने के लिए फिर अमेरिकन एयरक्राफ्ट ऊपर से बॉम्बिंग कर रहे थे जंगल में, ताकि जितने जापानीज सोल्जर्स हैं वहां पे वो अपनी पोजीशन छोड़ दें या फिर वो डिस्ट्रॉय हो जाए। बट इतने घने जंगलों में बॉम्बिंग भी ठीक से नहीं हो रही थी, क्योंकि अगर खुला मैदान है तो आपको पता है कि इस पोजीशन पे आपको बंकर नजर आ रहा है, बट पूरा जंगल ही है अगर, तो ऊपर जो जंगल की कैनोपी होती है, मतलब पेड़ जो होते हैं पूरा ढक के रखते हैं जंगल को, तो ऐसे में आपको पता नहीं चलेगा ना कि आपको बॉम्ब कहाँ ड्रॉप करना है। तो आप बॉम्ब ड्रॉप करते चलो, बट अगर बंकर पे नहीं कर रहे हैं तो अल्टीमेटली कोई फायदा नहीं हो रहा है। और इस चीज का नुकसान हो रहा था अमेरिकन सोल्जर्स को, क्योंकि वो लैंड तो कर लेते थे बट उसके बाद जब उनको आगे बढ़ना होता था, उस आइलैंड को क्लियर करने के लिए जंगलों में जाना होता था, तो वो बहुत धीरे धीरे एडवांस कर रहे थे, क्योंकि उनको पता नहीं था कि कहां से कब अटैक आ जाएगा, क्योंकि जंगल में छुपे होते थे और रात के टाइम तो इनको और डर लगता था। और इस सब चीज को और खराब करने के लिए जापानीज ट्रूप्स इन पे ऐसी अचानक से गुरिल्ला रेड भी करते थे, मतलब कुछ 10 सोल्जर्स आ गए, 15 सोल्जर्स की एक रेड पार्टी आ गई, उन्होंने इन पे कहीं कहीं से फायर करना शुरू कर दिया। ये अमेरिकन ट्रूप्स बहुत धीरे धीरे एडवांस कर रहे थे क्योंकि उनको कॉन्स्टेंटली ये साइकोलॉजिकल प्रेशर था, ये डर था कि उनके ऊपर कहीं से तो हमला हो जाएगा। इस वजह से ये जो डर का माहौल रहता है वो इतना भयंकर हो गया था कि पहली लड़ाई होने से पहले ही वन फोर्थ अमेरिकन ट्रूप्स ने बैटल फटीग बोल दिया, कॉम्बैट फटीग बोल के उनको रेस्ट करना पड़ा कि वो अनफिट थे आगे बढ़ने के लिए। ये देख के हॉल्जी समझ गया कि टेन थाउजेंड ट्रूप्स के साथ इन आइलैंड्स को क्लियर नहीं किया जा सकता, तो इसीलिए उसने और ट्रूप्स वहां पे लैंड करवाए। चालीस हजार ट्रूप्स अब इन आइलैंड्स पे आ गए थे इन सबको क्लियर करने के लिए। क्योंकि अमेरिकन ट्रूप्स इतना धीरे धीरे आगे बढ़ रहे थे, इसकी वजह से जापानीज ट्रूप्स को थोड़ा सा टाइम मिल गया, राहत मिल गई कि और अपने नए सोल्जर्स वहां पे रीइंफोर्स कर सके उन आइलैंड्स को। इसीलिए वो रात के टाइम पे, जैसे मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, वो आ, अपनी डिस्ट्रॉयर शिप्स में या सबमरीन्स में कुछ कुछ सोल्जर्स को धीरे धीरे करके इन आइलैंड्स पे ला रहे थे। हालांकि ये सोल्जर्स इतने नहीं थे कि इन आइलैंड्स को प्रॉपरली डिफेंड कर पाए, कि मतलब जितने भी एनिमी ट्रूप्स, अमेरिकन ट्रूप्स आ रहे हैं उनको रोक लें, ऐसा तो नहीं हो पाएगा, बट डिले कर सकते हैं। और इसीलिए ये जो रात के टाइम ये शिप्स आती थी कुछ जापानीज ट्रूप्स को लेके, इनको अमेरिकन लोग टोक्यो एक्सप्रेस कहते थे, एक तरह से निकनेम रखा था। बहरहाल इसके ये जो एडवांस इतना धीरे हो रहा था, इसके बाद जो मुंडा नाम का एक आइलैंड था वहां पे जब उन्होंने एडवांस किया तो वो उनको और मुश्किल लगा। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट आइलैंड था क्योंकि इस पूरे एरिया में जापानीज लोगों का इंपॉर्टेंट बेस था, तो इसको भी कैप्चर करना जरूरी था। जापानीज बंकर्स अंडरग्राउंड होते थे और इतनी अच्छी तरह छुपे होते थे, उनके ऊपर पत्ते घास फूस लगाए कि दिखाई नहीं पड़ते थे। इस वजह से बॉम्बिंग कर करके फिर फ्लेम थ्रोअर्स को यूज कर करके बहुत समय लगा के फाइनली फिर पांच अगस्त को अब मुंडा आइलैंड जो था ये ये बेस अमेरिकन हाथों में था। आप सोचिए तीस जून को स्टार्ट किया था तो कितना टाइम लग गया उनको इन छोटे छोटे आइलैंड्स को जीतने के लिए। तो ये जो पूरी लड़ाई हुई बैटल ऑफ न्यू जॉर्जिया की, इसमें अमेरिकन लीडरशिप को ये समझ में आ गया कि हालांकि उनके पास न्यूमेरिकल सुपीरियॉरिटी है, मतलब एक की जगह चार सोल्जर्स लेके आ रहे हैं लोग अटैक करने के लिए, उसके साथ इनके पास एयर सुपीरियॉरिटी है, इनके पास P thirty eight lightning aircraft है जो इनको लगातार बॉम्बिंग कर करके इनके टारगेट्स को सॉफ्ट कर रहे हैं। मतलब इससे पहले कि जापानीज ट्रूप्स लैंड करते हैं तो ये आइलैंड पे ऑलरेडी बॉम्बिंग करते थे इनके प्लेन्स, ताकि जितने वहां पे जापानीज रेजिस्टेंस है वो खत्म हो जाए। नेवल सपोर्ट भी इनके पास था, फिर भी उनको इतना टाइम लग रहा था और बहुत कैजुअलिटीज हो रही थी। तो हॉल्जी और ये सारे कमांडर समझ गए कि हमको स्ट्रैटेजी चेंज करनी पड़ेगी, इस तरह से हम आगे नहीं बढ़ सकते। तो फिर उन्होंने डिसाइड किया कि ये जो सोलोमन आइलैंड्स हैं ये सारे आइलैंड एक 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 करके जो ले रहे हैं ऐसा ना किया जाए, क्योंकि इसमें बहुत सारे हैवीली डिफेंडेड आइलैंड्स हैं और एक पे अटैक कर रहे हैं तो पीछे वाले को वो और रीइंफोर्स कर दे रहे हैं। तो इसलिए उन्होंने फिर ये किया कि हम कुछ कुछ आइलैंड्स को ही कैप्चर करेंगे। मान लीजिए कि आप एक आइलैंड पे गए, आप उसको आपने कैप्चर कर लिया, उसका जो नेक्स्ट आइलैंड है वो मुश्किल है तो आप उसको स्किप कर दोगे, उसके नेक्स्ट आइलैंड पे अटैक करोगे। बेसिकली जो पूरी सोलोमन आइलैंड्स की चेन थी इसमें जो कम डिफेंडेड थे, मतलब जहां पे कम जापानीज ट्रूप्स थे, उनको आप जीतोगे, कैप्चर करोगे, वहां पे एयरफील्ड बनाओगे और फिर जो बाकी हैवीली डिफेंडेड आइलैंड्स हैं उनके ऊपर बॉम्बिंग करोगे। और ताकि जो हैवीली डिफेंडेड आइलैंड्स हैं इनको आप कट ऑफ कर दोगे उनके बाकी आइलैंड्स के साथ। तो ये जो टेक्निक थी मुश्किल मुश्किल टारगेट को छोड़ के सिर्फ वीक वीक पे अटैक करना, इसको फिर बोलने लगे आइलैंड हॉपिंग।
तो वर्ल्ड वॉर टू का जो पैसिफिक कैंपेन है, इसमें आप आइलैंड हॉपिंग बार बार सुनोगे क्योंकि इस स्ट्रैटेजी को उन्होंने यूज किया था सिर्फ ये करने के लिए कि उनका जो अचीवमेंट है, उनका जो फाइनल जो गोल है वो जल्दी वो अचीव कर पाए, क्योंकि ऐसे तो उनका नुकसान बहुत हो रहा था और टाइम बहुत लग रहा था। अब देखिए, अमेरिकन लोगों का नेक्स्ट टारगेट होने वाला था कोलम्बंगारा का आइलैंड, क्योंकि वो बहुत वहां पे हैवीली डिफेंडेड था वो। बट क्योंकि अब उन्होंने आइलैंड हॉपिंग की स्ट्रेटेजी ट्राई करनी थी तो उन्होंने इस आइलैंड को स्किप कर दिया और नेक्स्ट आइलैंड वेला निवेला पे, जिसपे कम जापानीज ट्रूप्स थे, उनको वहां पे हमला करने का उन्होंने डिसाइड किया। अब ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी जापानीज लोगों के लिए, क्योंकि उन्होंने अभी अभी ये कोलम्बंगारा में इतने सारे जापानीज ट्रूप्स भर के उसको रीइंफोर्स किया था, और जब उनको पता चला कि यहाँ पे अटैक ही नहीं आने वाला है तो उन्होंने उनको फिर वहां से इवैक्यूएट किया। तो एक लॉजिस्टिकल चैलेंज बन रहा था जापानीज लोगों के लिए, और ये जो स्ट्रैटेजी थी ये आगे जाके बहुत इफेक्टिव साबित हुई अमेरिकन लोगों के लिए। जैसा मैंने पहले भी बताया कि जैसे ही अमेरिकन ट्रूप्स किसी आइलैंड पे लैंड करते थे और उसको सिक्योर करते थे तो उनका पहला ऑब्जेक्टिव होता था कि तुरंत यहाँ पे एक एयरफील्ड बनाई जाए। तो उनकी आर्म फोर्सेस में एक बटालियन था, मतलब एक टुकड़ी सिर्फ इसी काम के लिए थी कि जाके उनको एयरफील्ड को कंस्ट्रक्ट करना है। इनको कहते थे कंस्ट्रक्शन बटालियंस या फिर सीबीज। इतना भी हुआ था किसी किसी आइलैंड पे कि पहली वेव जब आई मरीन्स की वहां पे, तो जैसे ही उन्होंने उसको क्लियर किया, उसकी पहली वेव के साथ ही सीबीज आ गए थे। इतना अर्जेंट था उनके लिए एयरफील्ड बनाना, और कई कई बार तो 10-12 दिन में एयरफील्ड रेडी कर देते थे, मतलब यहां से आप, आप फ्लाइट करवा सकते हो। और ये सारी चीजें वो इसलिए कर रहे थे क्योंकि देखिए जापान जो होम कंट्री था वो इन आइलैंड से काफी दूर था। सिमिलरली जो अमेरिकन होम कंट्री था वो भी इन आइलैंड से बहुत दूर था। तो आपको अगर यहाँ पे आपने अपने आइलैंड्स को धीरे धीरे करके कैप्चर करना शुरू कर दिया है और बाकी कुछ आइलैंड्स बचे हैं जहाँ पे अभी जापानीज लोग हैं, उनको बॉम्ब करना बहुत जरूरी था। तो ये जैसे आप आइलैंड कैप्चर कर रहे हो तुरंत वहां पे एयरफील्ड बनाओ, वहां से प्लेन टेक ऑफ करवाओ और फिर सारे टारगेट्स को डिस्ट्रॉय करो बॉम्ब करके। तो ये सीबीज का बहुत ही भारी कंट्रीब्यूशन था पूरे पैसिफिक वॉर में, बट इनको उतना क्रेडिट नहीं मिलता है। दूसरी तरफ मैकार्थर ने उनके जो ट्रूप्स थे उन्होंने फाइनली हुआन पेनिनसुला को कैप्चर कर लिया था बहुत हैवी रेजिस्टेंस के बाद। 2 अक्टूबर तक वहां इतना टाइम लग गया था, और उसको कैप्चर करने के बाद भी ऊपर के जो पहाड़ थे वहां पे कुछ जापानीज ट्रूप्स थे, उनको क्लियर करने के लिए और 2 हफ्ते लग गए थे। तो ये देख रहे थे कि काफी टाइम लग रहा है छोटे छोटे आइलैंड्स को जीतने के लिए। तो नवंबर में जाके हॉल्जी की फोर्सेस आ गई बोगनविल पे। रबॉल से पहले ये जापानीज लोगों का सबसे बड़ा बेस था, इसको कैप्चर कर लिया तो अब लास्ट सिर्फ रबॉल बचा। इस बेस में मैंग्रोव फॉरेस्ट थे, बहुत दलदल था, और यहाँ पे और चैलेंज होने वाला था अमेरिकन ट्रूप्स को। और इससे बड़ी बात यह भी थी कि इस आइलैंड पे जापानीज लोगों ने भी चालीस हजार ट्रूप्स को रखा था। अभी तक तो छोटे छोटे आइलैंड्स थे तो दस पंद्रह हजार थे, बट यहाँ पे चालीस हजार ट्रूप्स थे। तो अमेरिकन लोग जानते थे कि ये इतनी जल्दी से आइलैंड को जीत नहीं पाएंगे, तो इसीलिए अपने अटैक को करने से पहले उन्होंने डाइवर्जनरी अटैक्स किए अमेरिकन लोगों ने किसी और आइलैंड पे, और कुछ उन्होंने बॉम्बिंग रबॉल पे भी की, ताकि ये दिखाने के लिए कि वो कहीं और अटैक करने वाले हैं। इसको कहते हैं डाइवर्जन क्रिएट करना। जब रबॉल पे बॉम्बिंग की अमेरिकन लोगों ने, तो वहां पे उन्होंने लगभग 100 जापानीज एयरक्राफ्ट को उन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया। और अब देखिए 1943 का एंड आ चुका है और जो जापान का सबसे ज्यादा फेमस मित्सुबिशी जीरो एयरक्राफ्ट था वो अब ऑब्सोलीट हो रहा था। पूरे सेकेंड वर्ल्ड वॉर में ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि टेक्नोलॉजी इतना तेजी से आगे बढ़ी है ना कि जो सेम प्लेन 1941 की पर्ल हार्बर में यूज हुआ था जीरो, वो इतना जल्दी दो साल में आके ऑब्सोलीट हो गया था, क्योंकि उससे ज्यादा पावरफुल, उससे ज्यादा स्पीड वाले और उससे ज्यादा वेपन्स, बॉम्ब्स कैरी करने वाले प्लेन्स अब आ गए थे। तो इतने प्लेन्स को गंवा रहे थे, साथ में इतने जो स्किल्ड पायलट थे जो उनके पास बहुत कम बचे थे ऑलरेडी, उनको भी वो इन बॉम्बिंग्स में गंवा रहे थे। ये पूरी रेड अमेरिकन लोगों की दो दिन चली और इसके बाद फिर जो नए जापान के कमांडर इन चीफ थे उन्होंने देख लिया कि यहाँ तो बहुत नुकसान हो रहा है, तो अपनी सारे ट्रूप्स के साथ, अपने सारे शिप्स को लेके उन्होंने रबॉल से रिट्रीट कर लिया और वो चले गए ट्रुक के आइलैंड पे, क्योंकि वो समझ गया था कि अब रबॉल तो वही बचेगा नहीं, तो अपनी नेवल फोर्सेस को उन्होंने वहां से हटा लिया। तो 15 दिसंबर को अब मैकार्थर के ट्रूप्स लैंड किए न्यू ब्रिटेन के सदर्न कोस्ट पे। उसके 11 दिन के बाद फिर मरीन्स लैंड किए इस आइलैंड के साउथ वेस्ट के हिस्से पे। ये सारे फ्लैंक्स कवर करना, इनको कैप्चर करना, सिक्योर करना जरूरी था, क्योंकि इसके बाद नेक्स्ट अटैक उनका यहीं से लॉन्च होने वाला था फिलीपींस के लिए। तो अगर आपने ये कोस्टल रीजन्स को कवर नहीं किया तो आपको कॉन्स्टेंटली डर लगा कि कहीं से तो जापानीज काउंटर अटैक आ जाएगा। उसके बाद फिर अमेरिकन फोर्सेस ने केप ग्लूस्टर को कैप्चर कर लिया और अब रबॉल को मल्टीपल डायरेक्शन से वो लोग बॉम्ब कर सकते थे। बट अब एक्चुअली रबॉल को बॉम्ब करने का कोई खास पर्पस रह नहीं गया था, क्योंकि इनके जापानीज कमांडर इन चीफ ने ऑलरेडी वहां से अपनी शिप्स निकाल ली थी। बट जो भी हो, मैकार्थर का जो एक सपना था, एक जो उसने लोगों को कहा था अपने ट्रूप्स को और जनता को कि मैं वापस आऊंगा फिलीपींस में, आई विल बी बैक, वो सपना अब नजदीक आ रहा था। ऐसा लग रहा था कि फिलीपींस को अब अमेरिकन लोग इन्वेड कर देंगे। मैकार्थर यहाँ पे ग्राउंड में जो भी कर रहा था, उसके साथ साथ निमित्ज, जो इस पूरे नेवल फोर्सेस का इस एरिया में जो कमांडर इन चीफ था, उसका ये प्लान था कि अब जापान की जो होम आइलैंड्स हैं उनको थ्रेटन करने का समय आ गया। तो इसीलिए उसने कहा कि यहाँ पे ये जो चल रहा है वो तो चलेगा ही, हम अब जापान की तरफ रुख करते हैं। निमित्ज के पास एडमिरल स्प्रुएंस की फिफ्थ फ्लीट थी और इसमें बहुत सारे नए एयरक्राफ्ट कैरियर आ गए थे, कुछ हैवी और कुछ लाइट। जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर शुरू हुआ था अमेरिका में और उन्होंने तुरंत अपनी नेवल इंडस्ट्री को ऑन कर दिया था, मतलब धड़ाधड़ से बना रहे थे, उसका जो रिजल्ट था वो अब दिखाई पड़ रहा था। एक तरफ जापान की इंडस्ट्रीज धीरे धीरे डाउन हो रही थी, उनके पास ऑयल नहीं था और उनकी हालत खराब हो रही थी, वहीं दूसरी तरफ अमेरिका की जो पूरी इंडस्ट्रियल माइट है उसकी स्ट्रेंथ अब नजर आ रही थी। और यही चीज यामामोतो ने कही थी कि America is an industrial giant, उनसे हम एक लंबी लड़ाई जीत ही नहीं सकते, क्योंकि उनके पास जितना उनको चाहिए उतना तेल है, मेटल्स है उनके पास, इतने रिसोर्सेज हैं, और हमारी छोटी सी कंट्री है, उतनी बड़ी कंट्री के साथ हम लोहा इसलिए नहीं ले सकते क्योंकि हम उनसे कभी भी मटेरियल रिसोर्सेज के कंपैरिजन में कभी हम उनसे जीत ही नहीं पाएंगे। और ये जो उसका यामामोतो का जो कहना था, जो प्रेडिक्शन था, वो अब नजर आ रहा था कि हाँ भाई अमेरिका के पास इतनी शिप्स हैं कि जापान के पास उसका जवाब ही नहीं था। जो इतनी शिप्स आ गई थी अब अमेरिकन नेवी के पास, इसका सीधा सीधा एडवांटेज ये था कि जो निमित्ज ने प्लान बनाया कि गिलबर्ट आइलैंड्स पे उसको अटैक करना है, उसके पास इतने एयरक्राफ्ट कैरियर आ गए थे कि उसको ये जरूरत ही नहीं थी कि पहले आइलैंड्स को कैप्चर करें, फिर वहां पे एयरफील्ड बनाएं, फिर वहां से फिर एयर कवर दें और बॉम्ब करें गिलबर्ट आइलैंड्स को। इतने एयरक्राफ्ट कैरियर थे उसके पास कि गिलबर्ट आइलैंड्स के पास उसके एयरक्राफ्ट कैरियर जाएंगे, वहां से एयरक्राफ्ट लॉन्च करेंगे और जाके बॉम्ब कर देंगे। ये फायदा होता है एयरक्राफ्ट कैरियर का। तो इसीलिए फिर 20 नवंबर की तारीख को तरावा का एक अटोल था, उसको उन्होंने अटैक करना स्टार्ट किया। पहले तो उन्होंने बहुत सारी बॉम्बिंग की, ऊपर से बॉम्ब गिराए, उसके बाद शिप्स ने भी अपने पानी से इनके ऊपर फायर किया इस अटोल के ऊपर, ताकि जितने भी डिफेंसेस हैं वो पूरी तरह नष्ट हो जाएं। और जब शिप्स पे बैठ के अमेरिकन सोल्जर्स देख रहे थे कि हाँ ये जो अटोल है पूरी इस पे आग लग रही है, ब्लास्ट हो रहा है, पूरा निस्तो नाबूद हो रहा है ये आइलैंड, तो वो बहुत खुश हो रहे थे कि अब वहां कुछ बचेगा ही नहीं। बट अमेरिकन लोगों ने इस बात को बहुत बुरी तरह अंडर एस्टिमेट किया था कि जापानीज बंकर्स इतने अच्छे से कंसील्ड होते थे, इतने अच्छे से छुपे होते थे कि इतनी हैवी बॉम्बार्डमेंट के बाद भी अभी भी बहुत सारे जापानीज बंकर इंटैक्ट थे, उनको कुछ नुकसान नहीं हुआ था। जब भी किसी बीच पे, किसी आइलैंड पे, अटोल के ऊपर जब भी आप एम्फीबियस लैंडिंग करते हो तो जनरली प्रोटोकॉल यही होता है कि पहले आपके एयरक्राफ्ट आके बॉम्ब करेंगे उस आइलैंड को, आपकी शिप्स फायर करेंगी, पूरी तरह जितना भी रेजिस्टेंस है यहाँ पे पहले डिस्ट्रॉय कर देंगे। उसके तुरंत बाद आपके जो ट्रूप्स हैं वो लैंडिंग क्राफ्ट से उतर उतर के तुरंत फिर आगे आके आ, सारे बंकर्स को क्लियर करेंगे। ये प्रोटोकॉल होता है। बट इस सिचुएशन में अमेरिकन बॉम्बिंग के तुरंत बाद अपने ट्रूप्स को इन बीचेस पे भेज नहीं पाए। इसमें एक बहुत बड़ी गलती थी अमेरिकन इस पूरे टास्क फोर्स के जो कमांडर थे एडमिरल टर्नर की। हुआ यह था कि उनको एक ब्रिटिश ऑफिसर ने कहा था कि अभी इस एरिया में जिस सीजन में अभी हम लोग हैं, यहां पे जो टाइड्स रहती हैं अटोल के पास, जो पानी की लहरें होती हैं, वो इतनी ऊंची नहीं होती कि आपके लैंडिंग क्राफ्ट एकदम एंड तक जा पाएंगे। आपके लैंडिंग क्राफ्ट, ये जो कोरल रीफ है पानी में, उधर के आ, समुंदर में कोरल रीफ जैसा एक स्ट्रक्चर होता है, वहां पे पानी थोड़ा सा और ऊंचा रहेगा तभी आपके लैंडिंग क्राफ्ट वहां जा सकते हैं। बट अभी वहां पे पानी कम है और आपकी जो लैंडिंग क्राफ्ट है वो क्लियर तक, एंड तक, बीचेस तक नहीं पहुंच पाएंगे। टर्नर ने इस बात को इग्नोर किया और उसने अपने ट्रूप्स को गो अहेड दे दिया कि जाओ।
अब जब बॉम्बिंग रुकी और अमेरिकन लैंडिंग क्राफ्ट जब आगे बढ़ने शुरू हुए शिप से निकल के, जब वो एटोल की तरफ जाने लगे, तो भाई कुछ लैंडिंग क्राफ्ट ऐसे थे जो इन्हीं कोरल रीफ्स पे आके अब फंस गए। अब नीचे से वो फंसे हुए हैं, कुछ क्राफ्ट है वो पहुंच चुके हैं आगे तक, बट कुछ यहाँ फंस चुके हैं। तो हो ये गया कि शिप्स पीछे हैं, बीच में कुछ फंसे हुए हैं क्राफ्ट और कुछ बीचेस तक पहुंच गए। और तब तक जो जापानीज डिफेंडर्स थे वो आ गए थे, अपने बॉम्बिंग खत्म हो चुकी थी और बंकर से बाहर आके अब उन्होंने फायरिंग करना शुरू कर दिया था। तो इस कंफ्यूजन की वजह से इतना बुरी तरह स्लॉटर हुआ वहां पे अमेरिकन ट्रूप्स का कि कुछ कहने की बात ही नहीं है, क्योंकि उनका जो इन मास अटैक होने वाला था, मतलब बड़े बहुत भारी मात्रा में इतने सारे सोल्जर्स लैंड करने वाले थे, वो हो नहीं पाया। और इस वजह से थोड़े थोड़े सोल्जर्स आगे आ रहे थे और वो सारे फिर इन मशीन गन फायर से मारे जा रहे थे। ये हालत हो गई थी कि यहाँ पे अमेरिकन ट्रूप्स सिर्फ 5000 ट्रूप्स ही अंधेरा होने तक यहाँ पहुंच पाए, उसमें से भी इनकी 1500 कैजुअलिटीज हो गई। और अंधेरा जब हुआ तो जापानीज डिफेंडर जो थे वो और अपनी पोजीशन से आगे आ गए, मतलब बीचेस के नजदीक। अगले दिन टर्नर ने फिर यही चीज की, फिर उसके ट्रूप्स यहाँ पे आके अटके और फिर और स्लॉटर हुआ। बट यहाँ पे अमेरिकन के लिए एक अच्छी बात यह थी कि उनके कुछ फौजी थे, उन्होंने लैंड करने के बाद एक सेक्टर को क्लियर कर दिया था, मतलब वहां पे अब जापानीज नहीं थे। तो उसी जगह से फिर अमेरिकन अपने टैंक्स भेजना शुरू कर दिया बीचेस के ऊपर, और फिर टैंक्स और फ्लेम थ्रोअर्स को यूज करके जो बचा कुचा रेजिस्टेंस था उन्होंने बंकर सारे डिस्ट्रॉय कर दिए। अमेरिकन के यहाँ पे आने के तीसरे दिन जब जापानीज ट्रूप्स इस बात को समझ गए कि अब हम इस आइलैंड को, इस अटोल को डिफेंड नहीं कर सकते, तो फिर उन्होंने डिसाइड किया कि अब सारे लोग मिलके सुसाइड करेंगे। उन लोगों की एक आइडियोलॉजी होती है ग्योकुसाई बोल के, उसके अंडर ये होता है, एक रूल होता है कि डेथ बिफोर डिसऑनर, मतलब इज्जत नहीं जानी चाहिए, जान चाहे चली जाए। और इसीलिए सारे जितने भी बचे कुछ जापानीज सोल्जर्स उन्होंने चार्ज किया इन मशीन गन्स के ऊपर, तलवार निकाल के, और ऑब्वियसली सब लोगों को मार दिया गया। और इसी की वजह से 5000 जापानीज, कोरियन जितने भी यहाँ पे डिफेंडर्स थे सब लोगों को मार दिया गया। इस एक छोटे से आइलैंड को कैप्चर करने के लिए अमेरिकन ने गंवाए थे हजार से ज्यादा सोल्जर्स और 2000 से ज्यादा उन लोग के सोल्जर्स घायल हो गए थे। जब इसका जो इफेक्ट है, जब लीडरशिप को पता चला, और ये बातें जब यहाँ की जो फोटोज हैं उनके अमेरिकन ट्रूप्स बीचेस पे मरे हुए हैं, जब ये फोटोज पहुंची अमेरिका में तो भाई लोगों को बहुत गुस्सा आया, लोग एकदम परेशान हो गए कि इतने छोटे आइलैंड को कैप्चर करने के लिए इतने सारे लोग मर गए। तो फिर उन्होंने कहा कि यहाँ तो भाई ये बहुत बड़ी गड़बड़ हुई है, ऐसा नहीं हो सकता, इतने सारे ट्रूप्स कैसे मर सकते हैं, क्योंकि इसमें थोड़ी गलती इन लोगों की भी थी, जो इनके कमांडर थे स्ट्राइक फोर्स के, उन्होंने गलती की, उन्होंने बात को माना नहीं कि रीफ पे उनके लैंडिंग क्राफ्ट अटक जाएंगे। उसके बाद इनका जो प्लान था वो इस तरह से वेल कोऑर्डिनेटेड नहीं था कि कैसे उनको इन सारे बंकर्स को क्लियर करना है। तो इसीलिए बैटल ऑफ तरावा के बाद बहुत सारे चेंजेस किए अमेरिकन लीडरशिप ने अपने पैसिफिक वॉर को आगे बढ़ाने के लिए। पहली चीज तो ये कि अब जो भी लैंडिंग क्राफ्ट वो भेज रहे थे इन बीचेस पे लैंड करने के लिए, वो बहुत हेविली आर्मर्ड थे, ताकि उनको, उनमें अगर आप हो तो आप एनिमी के फायर से बच सकते हो। दूसरी चीज, अंडर वाटर डिमोलिशन टीम्स, एक स्पेशल टीम बनाई गई जिसका काम था कि अंडर वाटर वो डिटोनेट करेंगे बॉम्ब्स को, ताकि ऑलरेडी जितने भी बीचेस पे ऑब्स्टेकल्स हैं या आगे पहुंचने के लिए जितनी भी उनको तकलीफ होने वाली है उसको, उस रेजिस्टेंस को वो सॉफ्टन कर दें। और फिर तीसरी और जो बहुत इंपॉर्टेंट बात थी कि इंटेलिजेंस होनी चाहिए उस जगह की जहां पे आप लैंड करने वाले हो, वहां का ज्योग्राफिकल नॉलेज आपको होना चाहिए कि कैसा वहां पे वेव्स रहेंगी, टाइड्स कैसी रहेंगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है। हम अक्सर सोचते हैं कि बीचेस पे लैंडिंग होती है तो क्या बस एनिमी आपके जो सोल्जर्स हैं वो लैंडिंग क्राफ्ट से उतरे और उन्होंने चार्ज किया और बस हो गया। सेविंग प्राइवेट रायन में जो ओपनिंग सीन है वहां बीच वाला, उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बनाया है कि कैसे इतना सिंपल सा दिखता है जो वो सिंपल नहीं होता। एम्फीबियस लैंडिंग्स बहुत चैलेंजिंग होती हैं और अगर आपको टाइड्स की नॉलेज नहीं है ना कि कैसी टाइड्स आ रही हैं, हैवी टाइड्स हैं, हाई टाइड का दिन है कि लो टाइड है, अगर इस आपको नॉलेज नहीं है तो आपकी जो लैंडिंग है वो पूरी तरह बर्बाद हो सकती है। और ये बैटल ऑफ तरावा में नजर आया और इससे पता चला कि अभी अमेरिकन ढंग से अपनी सिचुएशन को हैंडल नहीं कर रहे हैं, वो इंटेलिजेंस नहीं लगा रहे हैं अटैक करने से पहले। और इसीलिए पैसिफिक वॉर में बैटल ऑफ तरावा जो एक बहुत ही छोटे आइलैंड के लिए जो लड़ाई थी वो बहुत ही सिग्निफिकेंट साबित हुई, क्योंकि इसकी वजह से बहुत बड़े बड़े चेंजेस हुए आगे की लड़ाई में। तो ये तो बात थी बैटल ऑफ तरावा की। इस सीरीज का जो नेक्स्ट एपिसोड है उसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल Jigyasium को सब्सक्राइब जरूर करें।